Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं फोर्थ दिसंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। दोस्तों दिसंबर मंथ का सबसे इंपॉर्टेंट बात, पहला मेन बोर्ड आईपीओ आ चुका है। जी हाँ, डेट्स फाइनलाइज हो चुकी है DOMS IPO की। क्या डेट्स रहने वाली है वो आपको मैं वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को देखिएगा पूरा। एंड डेफिनेटली जो भी अपकमिंग मेन बोर्ड आईपीओज है उनके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। जो अभी आईपीओज चल रहे हैं एसएमई सेगमेंट में उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। एंड जो डेफिनेटली ग्रे मार्केट है वो तो डिस्कस करनी ही है। तो वीडियो को दोस्तों ज़रूर पूरा देखिएगा। उससे पहले अभी तक अगर आपने फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपने अगर कल का मेरा वीडियो देखा हो तो मैंने आपको कहा था कि डॉम्स का आईपीओ तेरह से पंद्रह तारीख के बीच में आ सकता है। इस तरह की बाजार में खबरें चल रही है एंड वो डेफिनेटली अब पक्की भी हो गई है। सो तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में दोस्तों डॉम्स वो पहला आईपीओ होगा दिसंबर मंथ का एज ऑफ now जो ओपन होता हुआ नजर आएगा मेन बोर्ड के अंदर। जब देखिए बाजार के अंदर एक धमाकेदार तेज़ी है, जब बाजार लगातार आप देखिए बढ़िया कर रहा है, तो आईपीओ मार्केट में किस तरीके की आपको रुकावट देखने को मिलेगी, थकान देखने को मिलेगी? नो चांस, मतलब कोई रुकावट देखने को नहीं मिलने वाली है। हाँ ज़रूर टाइम टू टाइम आईपीओ आते रहेंगे। सो इसमें DOMS IPO हो सकता है कि पहला हो, हो सकता है कि इससे पहले भी कोई आईपीओ आ जाए, बट अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई तो मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। लेकिन हाँ तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में आईपीओ ओपन होगा। प्राइस बैंड अभी तक कंफर्म नहीं है, बट मेजरली मुझे लगता है कि जो प्राइस बैंड आएगा वो साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ, छः सौ की रेंज आप ले लीजिए, इसके बीच में आना चाहिए। कोई कंफर्मेशन नहीं है उसको लेकर, बट नो डाउट इशू का साइज़ बारह सौ करोड़ का होने वाला है, जिसमें से साढ़े तीन सौ करोड़ का फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल रहेगा साढ़े आठ सौ करोड़ का। B S E, N S E दोनों पर लिस्ट होगा। हाँ एक नेगेटिव बात क्या है, कंपनी अच्छी है तो वैल्यूएशंस अच्छे आने चाहिए मेरे हिसाब से तो, लेकिन जैसे मैंने कहा एक नेगेटिव क्या है इसमें, नेगेटिव यही कि रिटेल के लिए सिर्फ दस परसेंट है। सो ये एक नेगेटिव हम कह सकते हैं कि रिटेल के पास जो पोर्शन है वो सबसे आपको छोटा पोर्शन देखने को मिलेगा, इससे बड़ा पोर्शन बल्कि एच एन आई का है जो फिफ्टीन परसेंट का है, एंड क्यू आई बी इसके लिए सबसे बड़ा पोर्शन कंपनी ने रखा है जो है ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट का। इसके पीछे का रीज़न है कंपनी ने दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में लॉस दे दिया था, जिसका एक कारण आपको देखने को मिला कि सेवेंटी फाइव परसेंट ही आपको क्यू आई बीज के लिए पोर्शन रखना पड़ा, एंड टेन परसेंट ही सिर्फ रिटेलर्स के लिए रखा गया है। तो नो डाउट इशू के अंदर जो एक मेजर प्रॉब्लम है वो यही है कि इशू का साइज़ तो ठीक है बारह सौ करोड़ का, लेकिन इसमें से सिर्फ एक सौ बीस करोड़ का पोर्शन जो है वो रिजर्वेशन है for the retail category and fifteen percent है फॉर the H N I. तो इस बात का आपको ध्यान खासे तौर पर रखना होगा। दूसरा आईपीओ दोस्तों जो ओपन हो सकता है वो है MUTHOOT माइक्रो फाइनेंस का। सो ये भी ओपन हो सकता है इसी महीने के अंदर, इस तरीके की पूरी अटकलें चल रही है और लगता है कि इसी महीने के अंदर ओपन भी होगा। जैसे मैंने कहा कि देखिए आईपीओ अचानक से भी आ जाते हैं तो आप उस बात का आपको ध्यान रखना है, लेकिन नो डाउट ये भी एक अच्छी कंपनी है, अच्छी शानदार कंपनी रहेगी। इशू का साइज़ भी बड़ा है बारह सौ पचास करोड़ का, साढ़े नौ सौ करोड़ का फ्रेश इशू है और साढ़े चार सौ सॉरी चार सौ करोड़ का ऑलमोस्ट ऑफर फॉर सेल है। आ, करीबन B S E N S E दोनों पर इसकी लिस्टिंग होगी एंड इसमें reservation fifty percent Q I Bs, thirty five percent है reservation for the retailers and fifteen percent है फॉर the H N I's.
एक और मेन बोर्ड आईपीओ जो इसी महीने ओपन हो सकता है उसका नाम है हैप्पी फोर्जिंग्स। हैप्पी फोर्जिंग्स आईपीओ का एग्जैक्ट साइज़ नहीं पता, लेकिन करीबन पाँच सौ करोड़ का फ्रेश इशू हो सकता है और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल रहेगा। सो ये भी इशू ओपन होने वाला है। इसमें फिफ्टी परसेंट क्यू आई बीज़ के लिए, पैंतीस परसेंट रिटेलर्स के लिए और पंद्रह परसेंट एच एन आईज़ के लिए है। दोस्तों कंपनी बेसिकली फोर्जिंग का काम करती है, मतलब कंपनी का जो कारोबार है वो इंजीनियरिंग और प्रोड्यूसिंग हैवी फोर्ज्ड और हाई प्रिसीजन मशीन कंपोनेंट्स का है। तो ये भी एक अच्छी कंपनी रहने वाली है जो अपना आईपीओ लेकर आई है। अब ये देखना है कि कौन से प्राइस पर लेके आती है, कौन से वैल्यूएशन पर लेके आती है। बाकी कंपनी की ग्रोथ काफ़ी बढ़िया है, जिसमें से ऑलमोस्ट कंपनी का जो रेवेन्यू था वो थर्टी एट परसेंट बढ़ा था। वहीं कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था वो फोर्टी सिक्स परसेंट बढ़ गया था between the financial year March twenty twenty three and twenty twenty one के बीच, मतलब दो हज़ार बाईस से तेईस के बीच में कंपनी थी वो काफ़ी सिग्निफिकेंट अच्छी रही थी। तो let's see company का, का प्राइस बैंड क्या निकल कर आता है और कब इसकी डेट्स फाइनलाइज होती है। मेजरली इसी महीने के अंदर ये आईपीओ भी ओपन हो जाएगा। एक और आईपीओ दोस्तों जो ओपन हो सकता है वो है मुक्का प्रोटीन्स। सो ये भी आईपीओ ओपन हो सकता है। अगेन इसकी भी कोई फाइनलाइज नहीं हुई है डेट्स, बट ये आईपीओ भी ओपन होने की पूरी पूरी एक्सपेक्टेशन है। पूरा का पूरा फ्रेश इशू रह सकता है इस आईपीओ के अंदर, जिसमें से पचास परसेंट रिजर्वेशन क्यूआईबी के लिए है, पैंतीस परसेंट रिटेलर्स के लिए और पंद्रह परसेंट एच एन के लिए है, जो ओपन हो सकता है इस मंथ के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट के बारे में और बाकी सारे आईपीओस के बारे में। सो देखिए बहुत सारे इश्यूज है जो इनलाइन है, जो in the month of December open होंगे मेन बोर्ड के अंदर। मोतीसंस ज्वेलर्स भी है एक और आईपीओ, अब उसके बारे में हमने बात नहीं की, लेकिन हाँ वो भी ओपन हो सकता है। बाकी एस जे लॉजिस्टिक्स दोस्तों N S E S M issue है, ये ओपन होने वाला है काफ़ी जल्द, अभी तक फाइनलाइज नहीं हुई dates, but still grey market actively trade कर रही है करीबन चालीस रुपये पे। DOMS IPO तेरह से पंद्रह तारीख के बीच में ओपन होगा, जैसा मैंने आपको बताया, और ग्रे मार्केट ने करीबन दो सौ रुपये तक की छलांग लगा दी है। अब देखिए बाज़ार इतना बढ़िया चल रहा है तो ग्रे मार्केट में आपको तेज़ी को देखने को नहीं मिलेगी, ग्रे मार्केट में भी फुली तेज़ी देखने को मिलेगी। बस यही है दोस्तों कि आप कनेक्टेड रहिए, चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए ताकि सबसे पहले आपके पास ये सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। अगला दोस्तों आईपीओ आता है एक्सेंट MICROCELL. आज हमने इसके ऊपर डिटेल में बात भी करी थी, डिटेल वीडियो भी चैनल पर आउट हो चुका है। ये एक एसएमई इशू है, याद रखिएगा एसएमई और मेन बोर्ड दो डिफरेंट आईपीओ होते हैं, मतलब दो डिफरेंट टाइप के आईपीओ होते हैं। सो ये एसएमई इशू है, मेन बोर्ड आईपीओ नहीं है, यानी जो पंद्रह हज़ार के एप्लीकेशन वाला आईपीओ होता है वैसा आईपीओ नहीं है। इसमें एक लाख चालीस हज़ार की एक एप्लीकेशन है। बाकी दोस्तों इशू जो है वो ओपन होगा आठ तारीख से बारह तारीख के बीच में और एक सौ चालीस रुपये का इसका कंपनी ने प्राइस बैंड तय किया है। करीबन seventy eight point five seven percent की ग्रे मार्केट चल रही है। ज़रूर ग्रे मार्केट को देख के कृपया करके ना लगा एसएमईज़ के अंदर, क्योंकि एसएमईज़ के अंदर दोस्तों रिस्क जो होता है वो काफ़ी हाई रहता है। तो हमेशा कंपनी को समझ के पढ़ के फिर पैसा लगाए। बाकी seventy eight point four zero crore का इस आईपीओ का साइज़ है और ये आठ तारीख से बारह तारीख के बीच में ओपन होने जा रहा है। शीतल यूनिवर्सल ये आईपीओ आज से ओपन हुआ है। अगेन एक और एसएमई इशू है जो एनएसई पे लिस्ट होगा। आ, क्या याद रखिएगा सिर्फ एसएमई एक ही एक्सचेंज पर लिस्ट हो सकते हैं। सेवेंटी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, fifteen point seven one percent की अभी करंट ग्रे मार्केट है। आज से ये ओपन हुआ है और छः दिसंबर तक ओपन रहेगा। शुरुआती दिन के अंदर ये ऑलमोस्ट साढ़े चार गुना सब्सक्राइब भी हो चुका है। Twenty three point eight zero crore का दोस्तों आईपीओ का साइज़ है। ग्राफिसेट्स एक एनएसई एसएमई इशू है। सो हंड्रेड एंड इलेवन का प्राइस बैंड है और ये आईपीओ का आखिरी दिन पाँच दिसंबर को होने वाला है। Fifty three point four one crore का आईपीओ का साइज़ है। Let's see कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है। अभी तक तो कुल मिला के दो गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। मराइन ट्रांस इंडिया एक N S C S M issue है, सो छब्बीस रुपये का इसका प्राइस बैंड है और ये भी पाँच तारीख को बंद होगा। सब्सक्रिप्शन देखा जाए तो ठीक है, मतलब आठ गुना के आसपास अभी तक सब्सक्राइब हुआ है। ग्रे मार्केट कुछ खास नहीं है वैसे तो, बट ठीक है। आ, कल दोस्तों ये इशू क्लोज हो जाएगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगला है दोस्तों net avenue technologies, IPO close हो चुका है और 509 गुना, जी हाँ 509 गुना ये इशू भरा है। मतलब मैडनेस देखने को मिलती है एस एम ईज़ के अंदर तो कभी कभार। सो एग्जैक्टली वही हुआ है यहाँ पर। बाकी 61% की ग्रे मार्केट है और ये आईपीओ जरूर ग्रे मार्केट 61% है, बट मेरे हिसाब से ये 100 गुना, सॉरी सौ परसेंट के लिस्टिंग गेन दे जाएगा, 100 गुना नहीं 100% के लिस्टिंग गेन दे के जाएगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन करके चलिए अगर आपको अलॉटमेंट आ जाता है, क्योंकि इशू का साइज़ बहुत छोटा था, मात्र 10 करोड़ 25 लाख का इशू था। सो सब्सक्रिप्शन इतना आना स्वाभाविक सी बात है। एक बढ़िया कंपनी है जो आई थिंक अच्छी लिस्टिंग देगी। A M I C forgings, इस I P O, ये I P O close हो चुका है। बाकी 90% की इसकी याद रखिए प्रीमियम चल रहा है एंड इसका अलॉटमेंट 6 तारीख को बताया जा रहा है, तो 6 तारीख को होपफुली इसका अलॉटमेंट आ जाएगा और 11 तारीख को लिस्टिंग है, तो ये टी प्लस सिक्स के हिसाब से मेरे हिसाब से चल रहा है। आ, अभी तक अलॉटमेंट अगर आना होता तो आ जाता, मतलब आज 4 दिसंबर देखा जाए तो हो सकता है कि आज भी इस आईपीओ का अलॉटमेंट आ जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। वैसे ही दीपक केमटेक्स का भी अलॉटमेंट आ जा सकता है, वैसे तो 6 तारीख की अलॉटमेंट की डेट है। 81% की इसकी करंट ग्रे मार्केट है और ये भी बी एस ई पे लिस्ट होगा, तो लेट्स सी इसका अलॉटमेंट आ जाता है कि कब आता है। बाकी ऑलमोस्ट अच्छा लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशन यहाँ पर भी है, बहुत अच्छी लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशन यहाँ पर भी है। स्वास्तिक प्लास्कॉम ये भी बी एस ई का इशू है, करीबन 40.76 करोड़ का आईपीओ का साइज़ है और ऑलमोस्ट दोस्तों ये जो इशू था अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव तो नहीं कर पाया, 15 गुना के आसपास सब्सक्राइब किया, पर आई थिंक मार्केट की तेज़ी का सहारा हो सकता है कि इसकी लिस्टिंग को मिल जाए। 14% वैसे तो करंट ग्रे मार्केट है ही सही। आज अलॉटमेंट आने वाला है इस आईपीओ का और 7 तारीख को दोस्तों ये बाजार में आपको लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.